दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको एक समर्सीवल वाटर पंप बना कर दिखाने वाला हूँ इस वाटर पंप को बनाने के लिए आपको एक 6 वूल्ट मोटर की जिरुवत होगी इसकी कोश्ट है 20 रुपे आपको एक सरकल ड्रोप करना है जो की मोटर की सर्कमफेरेंस के बराबर हो इसके बाद आप सोल्टिंग आरण की मुदर से इसमें खोल कर दें याद रहे दोस्तों यह ओल उतना ही होना चाहिए जितना की मोटर में सर्कमफेरेंस है ठीक है अब हम इसमें मोटर को फिक्स कर देंगे तो यह दोस्तों इसकेंडर मोटर हमने फिक्स कर देंगे अब हम एक पंकी बनाएंगे जो पानी को पार फेक्रेम में मदद करें अब पंगी बनाने के लिए SIM कार्ट का यूज़ कर सकते हैं ठीक है इस तरह से आपको फैविक्विक की मदद से इसको लगा देना है अब आप दूसरी साइड से भी इसमें SIM कार्ट का यूज़ करें और इससे लगा दें आपको इसमें लगा देनों तो दोस्तों हमारी जो पंकीती को बनके रेडियो चुकी है इसमें आपको दोस्तों पूरे में टैप लगाना है यदि आप दोस्तों इसमें पूरे में टैप लगाना है इसके बाद आप इस फैन को अपनी मौटर के साथ कनेक्ट कर देंगे कुछ इस तरह से ठीक है दोस्तों यह हमारा जो वनकी दियू और ट्रिक साथ कनेक्ट हो चुकी है अब हम दोस्तों इसमें ओल्ट करेंगे जहां से एक साइट से वाटर इंसाइट होगा और दूसरे से आउट होगा तो जो आउट वाला पार्ट रहेगा वो यह रहे इसे मैं सोल्डरिंग आयरन के दस से किसमें होल कर दूँगा यहां से जो पानी डाएगा वो पार रिख लेगा और इस ओल से पानी अंदर आँगा ठीक है वाम इसमें एक लली के यूज करेंगे जहां से हम पानी को बहाद निकालेंगे कुछ इस तरह से आप इसमें लगा देंगे आँए हम इसमें फैविक के लगाएंगे जिससे यह नली बान निकले ठीक है दोस्तों हमारा वाटर पम कंप्रीट हो चुका है अब आप इस बाड़ी को कनेक्ट कर देंगे दोस्तों मेरे पास है बालबूल्ट की मेंट्री जिसमें मैं इस वाटर पम को कनेक्ट कर देंगे कुछ इस तरह से आपको इसमें कनेक्ट कर देंगे और अमारा सम्मर्सिबल वाटर पम रेडियर वीडियो अच्छी लागे दोस्तों हुंतों लाइक दरूर करें और चैनल को पी सस्क्राइब करें